C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा दो की उर्दू की ध्वनि पुस्तक शहनाई भाग दो।
सबक बारह, सफ़ा नंबर इकहत्तर। हंसता खेलता ख़ानदान। आबिद आज बहुत खुश था। उसे दो अक्टूबर के दिन स्वच्छ भारत मुहिम के तहत स्कूल से इनाम मिला था। उसकी खुशी में शरीक होने के लिए आज नानी के घर पर सब लोग जमा थे। उसके मामू, मुमानिया और खालाएँ और उनके बच्चे भी। अर्शी, फरहाना, रिहान, इलियास सभी मौजूद थे। नानी ने आबिद को गले लगाकर प्यार किया। यहाँ नीचे एक तस्वीर दी गई है, जिसमें आबिद के सभी ख़ानदान वालों को दिखाया गया है। फरहाना बोली,
नानी नानी, प्रिंसिपल साहिबा ने आबिद की खूब तारीफ़ की।
सफ़ा नंबर बहत्तर। खालाजाद बहन फरहाना आबिद ही के स्कूल में पढ़ती थी। वो आबिद से दो साल बड़ी थी। बोली,
हर साल हमारे स्कूल में हर क्लास के सबसे साफ़ सुथरे रहने वाले बच्चे को इनाम मिलता है। इस बार आबिद को दूसरी क्लास में सबसे साफ़ बच्चे का इनाम मिला है।
यहाँ एक तस्वीर दी गई है, जिसमें स्टेज पर एक बच्चे और एक बच्ची को रक्स करते हुए दिखाया गया है। आबिद की अम्मी बोली,
मेरा बच्चा रोज नहा धोकर स्कूल जाता है। दो मर्तबा अपने दांत साफ़ करता है, सुबह को भी और रात को भी।
नानी बोली,
हाँ, अपने हाथों के नाखून भी बढ़ते ही कटवा लेता है। बालों में तेल लगाकर कंघा करता है।
आबिद बोला,
नानी, मुझे ही नहीं, फरहाना आपा को भी इनाम मिला है। वो खुद भी साफ़ सुथरी रहती हैं और अपने आसपास की जगह को भी साफ़ रखती हैं। उनकी क्लास सबसे साफ़ रहती है।
यह एक तस्वीर दी गई है जिसमें कुछ लड़कियाँ रक्स कर रही हैं। सफा नंबर तिहत्तर। आबिद बोला,
हमारे स्कूल में छोटे बच्चों के खेल कूद के कई मुकाबले हुए। दौड़ में रिहान सबसे आगे रहे।
यहाँ बाईं जानिब एक तस्वीर दी गई है जिसमें कुछ लड़कियाँ रक्स कर रही हैं और एक लड़का गले में ढोलक डालकर बजा रहा है। नानी बोली,
हाँ बेटा, पढ़ाई के बाद इसी तरह के खेल-कूद करते रहना चाहिए। इसी से सेहत बनती है।
कुछ तो मोबाइल में गेम खेलकर समझते हैं कि वो खेल रहे हैं। ऐसा खेलना भी कोई खेलना है? हम्म, जिसमें कोई भाग दौड़ ना हो। मोबाइल देख देख कर आँखें थका लेते हैं और दिमाग भी। मैदान में खेलने से दिमाग ताज़ा भी होता है और तेज भी।
फरहाना,
नानी, हमारे स्कूल में कल्चरल प्रोग्राम भी हुए थे। बच्चों ने आसामी लिबास पहनकर डांस भी किया। सब बच्चे बहुत अच्छे लग रहे थे।
आबिद,
नानी, आसामी त्योहार बिहू भी हमारे स्कूल में मनाया जाता है।
नानी।
हाँ बच्चों, हमें अपनी रिवायती तहजीब को दूसरे लोगों के सामने पेश करना चाहिए।
सुहेल मामू ने कहा, चलो बच्चों, सामने मैदान में चलते हैं, तब तक रात का खाना भी तैयार हो जाएगा। सब बच्चे दौड़कर मैदान में चले गए। सफा नंबर चौहत्तर। मश्क, पढ़िए और समझिए।
मुहिम,
बड़ा काम किसी मकसद के लिए मिलजुल कर काम करना।
इनाम,
बख्शिश, कारगुजारी का अच्छा सिला।
तारीफ़।
सराहना, तहसीन करना। सोचिए और बताइए।
एक, नानी के घर सब लोग क्यों जमा थे?
दो, आबिद को कौन सा इनाम मिला?
तीन, आबिद के अलावा और किसको इनाम मिला?
चार, नानी ने पढ़ाई के साथ खेल कूद को क्यों ज़रूरी बताया?
पाँच, आसाम का मशहूर त्योहार कौन सा है?
छह, शुमाल मशरिक की रियासतें कौन कौन सी हैं, मालूम करके लिखिए।
असातिज़ा के लिए हिदायात। बच्चों से आसाम के बारे में बातचीत की जाए और उन्हें ये भी सुनाया जाए कि आसाम की पड़ोसी रियासतें कौन-कौन सी हैं। आसाम के खाने, लिबास और त्योहारों पर भी गुफ्तगू करवाई जाए।
सफ़हा नंबर पिछहत्तर। खाली जगहों में मुनासिब लफ्ज लिखिए। ताज़ा, आसामी, गले, जमा, थका, तेज।
एक, आज नानी के घर सब लोग खाली जगह थे।
दो, नानी ने आबिद को खाली जगह लगाकर प्यार किया।
तीन, मैदान में खेलने से दिमाग खाली जगह भी होता है और खाली जगह भी।
चार, बच्चों ने खाली जगह लिबास पहनकर डांस भी किया था।
पाँच, मोबाइल देखकर आँखें खाली जगह लेते हैं और दिमाग भी।
मिसाल के मुताबिक हिस्सा अल्फ और बे के सही जोड़ मिलाइए। हिस्सा अल्फ।
इनाम, मुश्किल, रात, खुशी, साफ़, अच्छे।
हिस्सा बे, दिन, गंदा, सजा, बुरे, आसान, गम। यहाँ मिसाल के तौर पर इनाम को सजा के साथ मिलाया गया है। सफा नंबर छिहत्तर। मिसाल के मुताबिक दिए हुए लफ्जों से आखिरी हर्फ हटाकर नया लफ्ज बनाइए। मिसल, जगह, जग।
नानी, खाली जगह। सब्ज़ी, खाली जगह। आगे, खाली जगह। पड़ोसी, खाली जगह। चालू, खाली जगह।
खेल के फ़ायदे पर चंद जुमले लिखिए। खाली जगह। सफा नंबर सतहत्तर। प्रोजेक्ट। आसाम के लिबास, रक्स, त्यौहार और खानों की तस्वीरें तलाश कीजिए और उनके बारे में कुछ जुमले लिखिए। खाली जगह। आसामी टोपी में रंग भरिए। यहाँ दो तस्वीरें दी गई हैं। एक तस्वीर में आसाम की टोपी दी गई है, जिसमें सारे रंग भरे हुए हैं, जिसमें पीला, हरा और लाल रंग भरा हुआ है। साथ ही में एक दूसरी तस्वीर है, जिसमें आपको रंग भरना है।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा दो की उर्दू की ध्वनि पुस्तक शहनाई भाग दो, वाचन स्वर शिमाइला परवेज और परवेज गौहर। तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो, ध्वन्यांकन मयंक कुमार, निर्माण सहायक तनु गुप्ता, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.